Vishwa Shanti Seva charitable trust की एक पहल। क्या है हमारी संस्कृति, क्या है हमारा धर्म? आइए समझते हैं धर्म एवं संस्कृति की परिभाषा पूज्य Shri Devkinandan Thakurji के श्रीमुख से।
मेरे सभी प्यारे दर्शकों को एक बार पुनः राधे राधे। आज एक ऐसा प्रश्न है जो हम सबको बड़ा ही घर घर में ये प्रश्न है। काफ़ी लोग कहते हैं कि हनुमान जी की पूजा देवियों को नहीं करनी चाहिए, काफ़ी लोग कहते हैं करनी चाहिए, और जिनको ये कह दिया जाता है नहीं करनी चाहिए, वो देवियां बड़ी प्रश्न करती हैं कि महाराज हमको एक बात बताइए, हनुमान जी की पूजा हम क्यों नहीं कर सकते, हमें ये अधिकार क्यों नहीं? देखिए, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप कर सकती हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो नहीं कर सकती हैं। सनातन धर्म के मुताबिक, हिंदू परंपराओं के मुताबिक, वेद पुराणों के मुताबिक सारे देवी देवताओं की पूजा स्त्री पुरुष का अंतर मिटाए बगैर हम सब कर सकते हैं। लेकिन हनुमान जी की ही पूजा एक ऐसी है जहाँ पर हमें कुछ सोचना पड़ता है कि हम ये पूजा करें या नहीं करें। उसकी वजह एक तो हनुमान जी महाराज नैष्ठिक ब्रह्मचारी हैं, ये वजह काफ़ी लोग कहते हैं कि ब्रह्मचारी हैं इसलिए स्त्री को हनुमान जी का स्पर्श नहीं करना चाहिए। दूसरी एक और बात है कि हनुमान जी की जो दृष्टि है वो सभी देवियों में मां की दृष्टि है। वो सभी को मातृवत प्रदारेशु, सभी माताओं को वो अपनी मां समझते हैं। तो कुछ चीजें ऐसी हैं जो माताएं कर सकती हैं। अब आप पूछेंगे वो चीजें क्या हैं जो माताएं कर सकती हैं? वो माताएं कर सकती हैं, आप हनुमान चालीसा का पाठ कर सकती हो, आप हनुमाष्टक का पाठ कर सकती हो, हनुमान हनुमानाष्टक होता है, आप उसका पाठ कर सकती हो, आप सुंदरकांड का पाठ कर सकती हो, आप हनुमान जी को भोग बनाकर अपने हाथों से भोग बनाकर खिला सकती हो, बाजार से लाके भोग लगा सकती हो, हाथ जोड़कर उनको प्रणाम कर सकती हो। क्योंकि हनुमान जी स्वयं अपने आप को सेवक समझते हैं, अपने आप को दास समझते हैं। इसलिए हनुमान जी महाराज हमेशा माता बहनों में अपनी मातृ दृष्टि रखते हैं, वो अपनी सेवा कराने में इंटरेस्टेड नहीं है, अपनी सेवा करवाने में इंटरेस्टेड नहीं है, बल्कि स्वयं सेवा करने में इंटरेस्टेड हैं। अपनी सेवा वो स्वयं प्रभु की सेवा करना चाहते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ माता बहनों को क्या नहीं करना चाहिए। एक बजरंग बाण का पाठ नहीं कर सकते, एक हनुमान जी को हम आसन नहीं दे सकते, एक हनुमान जी पे हम चोला नहीं चढ़ा सकते, यज्ञोपवीत नहीं चढ़ा सकते, हम हनुमान जी को चरण पादुका नहीं दे सकते, और हम हनुमान जी को, जैसे काफ़ी मंदिरों में देवियां दंडवत प्रणाम करती हैं, वैसे दंडवत प्रणाम नहीं कर सकती, और हनुमान जी को हम वस्त्र नहीं चढ़ा सकते। ये कुछ चीज़ें हैं जो हमारी माताओं को हनुमान जी के सामने जाकर नहीं करनी चाहिए। इसके पीछे ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि हनुमान जी महाराज माता बहनों को अपने पास नहीं आने देना चाहते। इसका उत्तर मैं पहले ही दे चुका हूं कि माता बहनों में वो अपनी मातृदृष्टि रखते हैं और सांसारिक भी कोई साधारण सा बालक अपनी माँ से सेवा नहीं करवाना चाहता, बल्कि माँ की सेवा करता है। इसीलिए सुंदरकांड का पाठ आप क्यों कर सकती हो? क्योंकि सुंदरकांड का पाठ हनुमान जी को बहुत प्रिय है। उसमें भगवान श्री राम की भक्ति का वरदान उन्हें प्राप्त हुआ है। एक और बात हम आपको यहां पर बताना चाहते हैं कि हनुमान जी जैसा परम भक्त होना बड़ा मुश्किल है। वैसे अब तक तो हुआ नहीं और आगे होगा ऐसी कल्पना करना व्यर्थ है। हनुमान जी महाराज हमेशा प्रभु चरित्र सुनवे को रसिया, राम लखन सीता मन बसिया। प्रभु चरित्र, प्रभु के चरित्र को सुनने में बड़े आनंद लेते हैं। तो आप माताएं बहन क्या करें, बोले हनुमान जी को ज़्यादा से ज़्यादा राम जी के भजन सुनाएं, उसे हनुमान जी बड़े प्रसन्न होते हैं और भगवान की भक्ति भी आपको दे देते हैं। सुंदरकांड का आप पाठ करें, हनुमान चालीसा का पाठ आप करें, हनुमान अष्टक का आप पाठ कर सकते हैं। लेकिन जो चीज़ें मैंने मना की हैं उन चीज़ों को आप, क्योंकि उससे हनुमान जी को वो शायद माताएं बहन चढ़ाएं ऐसा उनको प्रिय नहीं है, तो कुछ चीज़ें जो मैंने आपसे मना की हैं वो चीज़ें आप न करें। और हनुमान जी महाराज की नज़रों में, उनकी दृष्टि में हम सब अपन के अपने हैं, कोई गैर नहीं है। आप प्रेम पूर्वक हनुमान जी महाराज का भजन कीर्तन कर सकती हैं, ऐसा कुछ संतों के मुख से हमने सुना। तो आपके भ्रम को मिटाने के लिए ये प्रयास हमने किया है। तो ये चीज़ बार बार सुनें, बार बार समझें और समझ कर फिर भक्ति को आगे बढ़ाएं। इन्हीं शब्दों के साथ आप सबको मेरा प्यार भरा राधे राधे।
Vishwa Shanti Seva charitable trust के द्वारा चलाए जा रहे सोशल मीडिया से आप सभी भी जुड़ें। यूट्यूब के सब्सक्राइबर बनने के लिए यूट्यूब में टाइप करें देवकी नंदन जी महाराज। फेसबुक पर पूज्य महाराज जी के आधिकारिक पेज को लाइक करने के लिए Devkinandan Thakurji सर्च करें। ट्विटर पर पूज्य महाराज जी को D N underscore Thakur underscore ji follow करें।